राधे राधे दोस्तों, Preety Chourasiya Vlog में आप सभी का स्वागत है। दिव्यांगता अभिशाप नहीं वरदान है। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आप लोग मुझे इतना प्यार दे रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है और आप सभी के सपोर्ट से मैं थोड़ी पॉजिटिव हो पा रही हूँ और मुझे लग रहा है कि नहीं, जो भी मेरे साथ गलत है मैं उसे ठीक कर लूँगी। तो आप लोग ऐसे ही प्यार देते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। और अभी रात के बज गए हैं आठ और इस वक्त ब्लॉग बना रही हूँ क्योंकि आज मेरा लड़ाई के बाद दूसरा रात है और वो आदमी आज भी घर नहीं आया। और इधर देखिए बच्चे सोए हैं, इधर मैं हूँ और इधर कुछ भी नहीं है, नहीं आया है और वो नहीं आएगा। हुआ यूँ कि सुबह का ब्लॉग आप लोग देखें कि मैंने खाना वाना बनाया और फिर मैं बैठी हुई थी बाहर, तो तभी मैंने देखा ना कि ये लड़का ना मोबाइल ऑन करके अपना स्टेटस लगाया, कुछ इमोशनल टाइप से पोस्ट, हर बार यही करता है। और उसके बाद फिर सडनली मैं जब यूट्यूब पे गई तो मेरे वीडियो पे ही इसका एक कमेंट आया था और कमेंट था, वो अपना हमेशा अपने आप को अच्छा बताता है। उसका कहना है कि वो मेरे से शादी किया, मैं उसका एहसान नहीं मानती हूँ। किस बात का एहसान, किस बात का एहसान मानूँ तुम्हारा, मुझे जवाब दो। करते क्या हो तुम मेरे लिए? अरे मैं जिस हाल में हूँ, जैसी हूँ, तो मुझे तो बैठ के खाना चाहिए था। तुम और तुम्हारी माँ मेरे लिए रोटियाँ पकाते और रोटियाँ बना करके मुझे खिलाते और मेरे बच्चों तक का लैट्रिन साफ करता और घर का ए टू जेड काम करता। मेरे पास वो राइट है। अगर इतना तुम लोग करता ना तब जा कर के एहसान मानते, मगर एहसान तो तुम लोग मेरा मानो कि इस हाल में भी दोनों बच्चों को अकेले जन्म दिए। ना तुम्हारे फैमिली मेम्बर ने एक सेकेंड के लिए सपोर्ट करा, ना पैसों से और ना किसी तरीके से, किसी भी तरीके से। और जब बात खुल गई है ना दोस्तों, तो मैं बता देती हूँ कि इन बच्चों को जन्म देना मेरे लिए इतना आसान नहीं था। पहला बच्चा में तो ये जो किया है इसकी तो बातें मैं बताऊँगी ही, है ना। ये ये और इसकी फैमिली मिलकर मेरे साथ क्या क्या करा है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगी। दूसरा बच्चा के समय में मैं डब्बे में पोटी करती थी क्योंकि मैं उठ नहीं पाती थी, टॉयलेट में जग में करती थी और मेरी बेटी फेंकती थी क्योंकि मैं हिल नहीं पाती थी। नौ महीना मैं डॉक्टर के पास नहीं गई और इतना कष्ट से मैंने इन बच्चों को जन्म दिया। ये तुम्हारे लिए कुछ नहीं होंगे। तुम विक्टिम कार्ड खेलते हो बच्चों के नाम पे। अगर बच्चों का तुमको परवाह रहता ना तो तुम अभी बच्चों के साथ होते। एनी how any how तुम किसको चूज़ कर रहे हो? अपनी सो कॉल्ड फैमिली को। उन लोगों को तमीज़ भी है?
उन लोग को तमीज़ भी है कि मेरे बेटे का घर बर्बाद हो रहा है, तू मेरे को छोड़ देगा? इतना आसानी है, तू मेरे को छोड़ देगा और मैं तेरे को छोड़ने दे दूँगी? क्या समझ के आया था तू मेरे लाइफ में कि Preety Chourasiya एक्सपेरिमेंट करने के लिए बनी है, आओ यूज़ करो, और कोई तो इसका है ही नहीं, है ना, पैर भी है नहीं, कुछ कर सकेगी है नहीं। जब तक मन आए, जितना मन आए नोचेंगे इसके बॉडी को, इसके आत्मसम्मान को, इसको बेइज्जती करेंगे और निकल जाएंगे फिर दूसरी ढूंढने के लिए, है ना। तुम्हारे पास पैर है, है ना, जॉब की एक नौटंकी है, फैमिली का ड्रामा है, मिल जाएगी लड़की, यही सोचते हो ना, यही सोचते हो ना। इतना आसान नहीं है लड़कियों का ज़िंदगी बर्बाद करना। हम्म। उसके बाद दोस्तों मैंने इस लड़के को फ़ोन लगाया, इसने फ़ोन अपना ऑफ़ कर दिया, ठीक है। मैं दो बार लगाई, तीन बार लगाई, इसने ऑफ़ करा। फिर मैंने लगाया इसके भांजे को फ़ोन, वही भांजा जिसको राहुल आपने मेरे पिछले कई वीडियो में देखा होगा। वो लड़का को जब हम फ़ोन किए, उसको बोले मामा कहाँ है? वो लड़का बोला मामा यहाँ नहीं है। हम उसके दूसरे भाई का नाम लिए कि भाई तुम्हारा मामा सौरभ के रूम में है। नहीं, हमको नहीं पता। तो हम बोले कि अगर हमको बाद में पता चलेगा कि अगर मामा वहाँ है तब क्या कीजिएगा? इतना ही तो बोले, उस लड़के का एटीट्यूड, क्या कीजिएगा? आप जैसी औरत को बहुत देखे हैं, जो करना है कर लीजिए, है ना, जाइए जाइए जाइए, जाओ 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 जाओ, है मेरे पास सब कुछ है, इस तरीके से। और सिर्फ यही नहीं, इसकी फैमिली जब भी हमारी लड़ाइयाँ होती है ना, बैठ के तमाशा देखता, अभी भी देख रहा होगा। शर्म तो तुम लोग को आता नहीं होगा, क्योंकि इंसान कहलाने के तो लायक नहीं हो, है ना। पढ़े लिखे हो, क्यों पढ़े लिखे हो? माई बाप का खाली पैसा डुबाने के लिए। छी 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 छी, शर्म नहीं आता नहीं तुम लोगों को? हम्म? और क्या सोचा, यहीं तक बैठ के कमरे में रोते रहेंगे, हम कोर्ट नहीं जा पाएंगे, मतलब कमर से नीचे का हिस्सा मेरा काम नहीं करता है तो हम कहीं नहीं जा पाएंगे। अगर मेरा फैमिली मेरे सपोर्ट में नहीं है, मेरे रिश्तेदार नहीं है, कोई नहीं है मेरा, मेरे पास पैसे ही नहीं है, तो हम केस नहीं लड़ पाएंगे। नहीं, पिछली बार वाला गलती दोहरा रहे हो, है ना, पिछली बार वाला गलती दोहरा रहे हो। हम कोर्ट भी जाएंगे, कचहरी भी जाएंगे, और जहाँ जाना पड़े ना हम वहाँ जाएंगे, मगर नहीं, अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या फ़र्क पड़ जाएगा। मेरा डब्बा आज भी खाली है और कल भी खाली रहेगा, है ना। भूखे हम आज भी एक टाइम बैठे रहते हैं और लोगों को बताते हैं कि हम डाइटिंग में हैं। असल में वो डाइटिंग नहीं होता है, हमारे पास ऑप्शन नहीं होता है तो हम उसका डाइटिंग का नाम देते हैं। तुम क्या जानो, हम्म? तुम्हारी इज्जत आज तक बचाते आए हैं, इस बात का तुमको इज्जत है? तुमको गाली देते बहुत बुरा लगता है। और तुम्हारी फैमिली जो हम लोग को, इवन तुम्हारे बच्चे, उनको पसंद तक नहीं करती, बात तक नहीं करती है, तो वो गालियाँ नहीं है मेरे लिए कि तुम उन्हीं लोग के पास जा कर के घुसे रहते हो, बात करते हो। हुँ? कल पुलिस क्या आ गई, तुमको बोली कि तुम घर जा सकते हो, बड़ा उछल रहे हो ना बेटा, उस पुलिस की नौकरी भी चली जाएगी जो तुम जैसे लोगों का मनोबल बढ़ाता है। तुम मत समझना, है ना, सब कुछ है मेरे पास और रखना ही पड़ता है, है ना। तो दोस्तों कल मैं जाऊंगी वकील के पास, और मैं तो आज ही थाने जाने वाली थी क्योंकि जितना कुछ देखना था मैं बहुत पहले से देख चुकी हूँ और आप लोग के लिए सारी चीज़ें नई होगी, मेरे लिए नहीं है। मैं पहले भी बहुत लोगों को बता चुकी हूँ कि ये आदमी साथ तो रहता है लेकिन अपनी मर्ज़ी से नहीं, ज़बरदस्ती से। और इसकी फैमिली इसको इतना बढ़ावा देती है कि इसको लगता है कि कोर्ट कचहरी चीज़ें चीज़ें इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। पिछली बार भी ऐसा ही लगा था और तब मैंने बात संभाल लिया था क्योंकि फ्यूचर मुझे इसके साथ गुजारना था, बट अब ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो आप लोग बने रहिएगा वीडियो में और प्लीज़ प्रे करिएगा। मेरे लिए तो थोड़ा मुश्किल है ही, बच्चों को अभी बच्चा बहुत छोटा है तो ट्रैवल करना, फीस वकील का, हर एक चीज़, बट करेंगे मैनेज जैसे करना होगा, जो भी करना होगा। बाय दोस्तों, शुभ रात्रि और इतना प्यार और सपोर्ट के लिए एकदम दिल से धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। ढेर सारी दुआएं मेरी आप सभी को। और जैसा भी जो भी होगा मैं अपडेट देती रहूँगी और प्लीज़ आप लोग साथ ज़रूर बने रहिएगा।